गरहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रू सादर जैसी कृष्ण हमारी यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारी धरमेंद्र शास्त्री शीटला माता के मंदिर में जाकर उनका विशेस पूजन अर्चन करेगी मूल नामक नक्षत्र होगा तथा धरूराशी में चंद्रमा बिराजित रहेंगे दिशासुल के अगर हम बात करें तो पूरुदिशा में होंगे इसलिए पूरुदिशा की यात्रा करना नुकसान दाय का आरंब कर सकते हैं राहुकाल जो की सुबह साड़े साथ बजे से लेके नो बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब एवं मांगलिक का रिक्रम आपको संपन्य नहीं करना चाहिए हालाकि राहुकाल का निरने आप अपने ख्रेत्र के पंचांग अत्वा के मीन राशी में वही चंद्रमा धनु राशी में मंगल ग्रह कुम्ब राशी में देव गुरु ब्रहस्पती मेस राशी में बुद्ग्रह मेस राशी में शुक्र ग्रह मीन राशी में शनिदेव कुम्ब राशी में राहुग्रह मीन राशी में तथा केतू ग्रह कन्या राश दन लाप के सांसा नया काम नई जुम्मेदारी नया मुकाम भी इनको मिल सकता है रुका हुआ धन इनको प्राप्त होगा इसके अलावा इनके द्वारा जो भी काम किया जाएगा उसमें आगे चल करके इनको ही फाइदा प्राप्त होगा सुर्योदय सुबह 6 बचके 17 मिनिट पर होगा तथा सूर्यास्त शाम को छे बच करके 31 मिनिट पर होगा शुब महुर्थ की अगर हम बात करें तो सोंबार का दिन है और सोंबार के दिन जो सबसे पहला जो चोग्रिया रहेगा वो सुबह चे बजे से साड़े साथ बजे तक अमरत का चोग्रिया और उसके बाद सुबह नो बजे से लेके साड़े दस बजे तक शुब का चोग्रिया और उसके बाद दो पार देड़ बजे से लेके तीन बजे तक चर का चोग्रिया तीन बजे से लेके साम को साड़े चार बजे तक लाब का चोगडिया तर्थ साड़े चार से रात यह ने शाम को 6 बजे तक अम्रत का चोगडिया रहेगा इस दोरान यदि आप कोई भी शुपकाम करेंगे, मांगलिक कारी करेंगे, नया काम करेंगे तो आपको अधिक से अधिक फाइदे का से योगनिर्मत हो सकता है अब हम आपको मेस से ले करके मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी पल बताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंत तक देखेगा और देखने के बाद अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी कर दीजिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेसरासी की भाग्य का सितारा प्रबल होकर आपको बहुत कुछ देने का प्रयास करेगा अताहसमाई का सम्मान करे घर के वरिष्ट व्यक्तियों की सलहा पर अवश्च ध्यान दे सलहा रूपी उनका अशिरवाद आपके लिए लाप प्रत साबित होगा कहीं पर निवेश करने या किसी को पैसा उधार देने से पहले अच्छी प्रकार से जाँच परताल अवश्च करे भावनाओं में आकर आप अपना नुक्सान कर सकते हैं किसी सेरवजनिक इस्थान पर कोई बहस होने जैसी स्तिती बन रही है बहतर होगा कि अपने काम से ही आपको काम रखना चाहिए और उपाई के रूप में गरीब आदमी को मसूर की दाल का दान करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका औरेंज होगा अब हम बात करते हैं व्रशवरासी की इस समय लाब दायक ग्रह सितियां आपके लिए बन रही है कोई निवेश्यदी करने जा रहे हैं तो समय उत्तम है भूमे भवन वाहन भी खरीटने का आप विचार बना सकते हैं परन्तु इससे संबद्धित कोई भी कारी करने से पहले अनुभवी व्यक्ति की सला अवश्य ले धर्मिक तथा सामाजिक गतिविदियों में आपका विशेष योगदान रहेगा महत्वपुन संपर्क स्थापित होने से आत्म इश्वास आपका बढ़ने वाला है और उपाई के रूप में कच्चा दूद शंकर भगवान के मंदिर में चड़ाना आपके लिए शुफलदाई सावित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं मिथुन राशी की किसी निकट संबंदी की परिक्षानी में आपकी सलहा उनके लिए हल निकालेगी आपका मैन संब्मान बढ़ेगा कुछ अप्रत्याशित चुनोतियां भी आपके सामने आएगी आप पुरे अत्मिश्वास के चांथ उनका सामना करने में समर्थ रहेंगे आज किसी से भी उधार पेसा न ले इससे आपके संब्मान में कमी आ सकती है और संबंद खराब हो सकते हैं और उपाई के रूप में गाई को रोटी और गुड़ खिलाना आपके ले शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की अगर कोई शास्की कारी रुका हुआ है तो किसी अनुभवी व्यक्ति के साथ मिल करके विर्चार विमर्ष अवस्य करे आपको सफलता मिलेगी परिवार के साथ किसी धार्मिक इस्थल पर जाने का कारीक्रम आपका बनेगा घर में कोई शुब या मांगली कारीक्रम संपन होने की योजना भी बनेगी लाल फूल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की परिवार से जुड़े कुछ महत्तुपूर्ण फैसले लेने से कोई उचित परिणाम आपके सामने आएंगे कारियर संबन्दी कोई नया आउसर मिलेगा किसी खास या बड़े वक्ती से आपकी मुलाकात होगी और उनसे आपको फाइदा भी होगा तथा मानसिक शान्ती भी आपको प्राप्त होगी कुछ नई जिम्मेदारियां आपको मिलने वाली है और सकरात्मक गतिविधियों के साथ आप आगे बढ़ेंगे धनलाब होगा चिंता न करे समय आपका साथ पूरा पूरा देगा उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि आप गुड़ खाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं कन्याराशी की आज कुछ नया करने की आपके अंदर एक उर्जा बनी रहेगी धर्म तथा आध्यात्म में आपकी रूची बढ़ेगी विध्यारतियों को कैरियर से संबंदित सकारत्मक परिनाम प्राप्त होंगे उससे सुकुन भी मिलेगा व्यस्तता के बावजूद आप अपने परिवार तथा अपने रिस्तेदारों के लिए उच्चित समय निकाल लेंगे कोई भी काम करने से पहले अच्छी प्रकार से सोच विचार करना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में भगवान गणीश जी के मंदिर में बैसन से बनी मिठाई चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की ग्रहों की इस्तितियां आपके लिए भरपूर सहयोगात्मक बनी हुई है आप किसी भी कारी में हाट डालेंगे उसमें सफल अवश्य ही होंगे प्रपान्तू प्रापर्टी की खरीत फरोक्त संबंदि अगर कोई कारी आप करने जा रहे हैं तो उसमें लापरबा ही बिलकुल न करें कोई भी दस्तावेज बिना पड़े हस्ताक्षर न करें आलस्य और मोज मस्ती में समय व्यर्थ व्यतीत न करें इसकी वज़े से आप अपनी कई महत्वपूर्ण उपलवधियों को गमा सकते हैं दिखावे की प्रबत्ती से दूर रहे तथा जीवन की वास्तुक्ता का सामना करें व्यावसाई क्षेत्र में सारे फेसले खुदी ले अज मार्केटिंग संबंदिक कारियों को इस्तगित रखें क्योंकि इनमें समय व्यार्थ होने के अलबा कुछ हासिल नहीं होगा नोकरी में अपने लक्ष को प्राप्त करने में आप सफल रहेंगे आपको प्रमोशन भी प्राप्त हो सकता है मैंसमान के सांथ साथ आपको आर्थिक फाइडा होने का दिन भी है रुका हुआ पैसा भी आपको अचानक प्राप्त होगा संतान संबंदी कोई कार यदि अटका हुआ है रुका हुआ है तो उसके भी शुब समाचार आपको मिलने वाले हैं उपाई के रूप में यदि आप सफेद रंग की कोई भी वस्तू का दान जैसे चावल या शकर का दान करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका जामूनी होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासी की आज आपकी आर्थिक योजना से संबंदित लक्ष आसानी से फलिभूत हो जाएंगे जिसकी वज़ा से मन प्रफुल लित रहेगा धार्मी कारियों में आपका योगदान बढ़ेगा आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी लोग आपको पसंद करेंगे किसी भी नकारत्मक परिस्थिती में अपना आपा न खोएं शांती पूर्ण तरीके से परिस्थितियों का सामना करें विध्यार्थी वर्ग भी अपनी पढ़ाई के प्रति लापरवाह हो सकते हैं जिसका दुष्प्रभाव उनके परिनाम पर पढ़ सकता है वियर्थ के बाहरी संपरकों से दूरी बना करके आपको रखना चाहिए उपाई के रूप में यदि आप भगवान विश्णू जी के मंदिर में हल्दी का दान करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका कैसरिया होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की अगर कुछ परिवर्तन या सुधार संबंदी योजना आप बना रहे हैं तो उसमें आपको सफलता प्राप्त हो जाएगी नया काम नई जिम्बेडारी आपको मिलने वाली है धनलाब भी होगा इसके साथ साथ आपको सम्बान भी प्राप्त होगा यदि आप नया काम जैसे नया व्यापार शुरू करने जा रहे हैं या नई नोकरी की तलाश में हैं तो वो तलाश आपकी पूर्ण हो जाएगी लेकिन शत्रू आपको परिशान करने का प्रयास कर सकते हैं धनलाब होगा घर परिवार में नई खुशियों का आगमन होगा कोई नजदी की मित्र या रिस्तिदार जलन की भावना से आपके खिलाप कोई ने कोई अफवा फैला सकता है इसलिए ऐसे लोगों से बच कर रहे व्यापार वह कामकाच को लेकर आप बहुत गंभीर वह समारपित रहेंगे उपाय के रूप में मचलियों को आटे की गोलियां डालना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की समान विचारधारा वाले लोगों से संपर्क होगा आपके किसी खास उनर तथा नालेज की तारीफ होगी युवा वर्ग को कोई उत्तम कारी की जिम्मेदारी मिल सकती है या बड़ी नोकरी भी उनको प्राप्त हो सकती है पिछले दिनों जो मेहनत की है उसके भी परिणाम देखने को मिलेंगे उपाय के रूप में शंकर भगवान के मंदिर में गंगा जल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं कुम्ब राशी की आर्थिक पक्ष कुछ मजबूत बनेगा दोस्तों के साथ पारिवारिक मनोरंजन के कारिक्रम बन सकते हैं खुश्टनुमा माहूल में आप दिन व्यतित करेंगे किसी भी महत्पूर्ण कारिकों करते समय घर के सदस्यों का सहयोग और सलाह आपके लिए महत्पूर्ण रहेगी पारिवारिक व्यवस्था में किसी बहारी व्यक्ती का हस्त शेप न होने दे और उपाई के रूप में भोजन के साथ मीठे दही का उपयोग करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की कुछ समय अपनी डूची पूर्ण कारियों में आपका व्यतित होगा इसे आपको आत्मिक शान्ती वा खुशिया प्राप्त होगी व्यस्तता भरी दिन चरिया आपकी रहेगी थकान भी आपकी दूर होगी बच्चों से संबंदित जो समस्या है उसका भी निवारन आपको हो जाएगा ध्यान रखे कि किसी महत्वपूर्ण वस्तू को चोरी होने या खोने की आशंका है इसलिए अपनी वस्तू को समाल कर आपको रखना चाहिए युवा बैर्ग को लक्ष के प्रती गंभीर रहना चाहिए अन्यथा भविश्य संबंदी परिशानिया उनको उत्पन हो सकती है मशीन दित था कार खाने से संबंदित व्यवसाय में कोई बड़ा आउडर मिल सकता है इसलिए पूरी महनत और एकागरता के सांथ में आपको काम करना चाहिए और उपाई के रूप में मा लक्षमी जी को पीला फूल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका क्रीम होगा तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाई तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको बताए है हमारे इस ग्यान वर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा कमेंट करीगा और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए आपको और आपके पूरे परिवार को सादर जैसी कृष्ण सादर धन्यवाद